Hello all, this is Sanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. तो आज मैं pick a card reading करने जा रही हूँ। जैसे कि आप सबको पता है कि ट्वेंटियथ नवंबर 2020 को JUPITER transit कर गए हैं। गुरु या बृहस्पति जिसको बोलते हैं, उनका transit हुआ है मकर लगन में। ये transit अर्थ साइन में हुआ है। यहाँ पर नीच भंग राजयोग बन रहा है। नीच भंग राजयोग का मतलब ये नहीं होता है कि आप ये सोचें कि आपके लिए चीज़ें पॉजिटिव ही निकल कर आने वाली हैं, because ये नीच भंग हो रहा है। इसमें बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं। तो जब भी कोई ग्रह transit करता है, कभी प्लैनेट कोई transit करता है, तो एनर्जी में ज़रूर चेंज आता है। And I would really suggest you कि ये रीडिंग जो लोग love reading के टर्म्स में देखना चाहते हैं, अपने ज्ञान की वृद्धि के टर्म्स में देखना चाहते हैं और संतान के टर्म्स में देखना चाहते हैं, आप ये इस रीडिंग को ज़रूर देखिएगा। बेसिकली ये love reading ही होगी। आज का टॉपिक अभी मैं डिस्कस करती हूँ। JUPITER यानी कि बृहस्पति कारक हैं शादी के। बेसिकली लड़कियों की कुंडली में, लड़कों की कुंडली में अलग-अलग इफेक्ट देते हैं। जो transit JUPITER का है वो शादियां करवाएगा, घर बनवाएगा, प्रॉपर्टी, इस तरह के transit है। मैं यहाँ पर astrology के प्रॉस्पेक्टस से नहीं देख रही हूँ चीज़ें, मैं उस एंगल से आपको यहाँ पर नहीं बताने वाली हूँ। Astrology I know very well, तो मैं उस टर्म्स में यहाँ पर बात नहीं करूँगी। मैं यहाँ पर आज का टॉपिक डिस्कस करती हूँ आपके साथ कि जो लोग अभी अपने पार्टनर के साथ हैं या जिनसे आप प्यार करते हैं, उनके साथ आपकी मैरिज क्या इस transit से होगी? ओके, तो ये चीज़ देखते हैं। ये transit जो JUPITER का transit होता है, सैटर्न का transit होता है, राहु केतु का transit होता है, that is very important one. Okay, तो ये JUPITER का transit है, हम इसके ऊपर बात करते हैं। आज ये love reading के बेस पे बनाऊंगी मैं, कल मैं ये हेल्थ और आपके जो ग्रोथ उसके ऊपर ये वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करूंगी। सो, यहाँ ये सारे zodiac signs के लिए हैं, कोई मुझे ये नहीं पूछेगा ये capricorn के लिए है या ये, अम, सैजिटेरियस के लिए, ये सारे zodiac signs के लिए हैं। Okay, and one more thing I want to tell you, यहाँ पर आपके पास दो ऑप्शन है, pick a card reading है ये, तो ये पाइल नंबर वन है, ये पाइल नंबर टू है। Green colour pile number one, white pure white colour, this is pile number two. अब कई कहते हैं कि मैम हमें पाइल सिलेक्शन का टाइम नहीं मिलता है, हम क्रिस्टल को ध्यान से देख नहीं पाते हैं, तो आप वीडियो को पॉज कीजिए, दोनों क्रिस्टल्स को देखिए, जो अपनी आईज क्लोज कीजिए, जो भी क्रिस्टल आपको दिखेगा आप वो वाली पाइल सेलेक्ट कीजिएगा। ओके, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए बिकॉज ऑन कार्ड है आज। एंड द अदर थिंग, आप कलर प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग क्रिस्टल को सिलेक्ट नहीं करेंगे। ये जो एनर्जी की रीडिंग्स हैं, I don't want to do it with material things. Means मैं यहाँ पर पाइल सिलेक्शन के लिए आपके पास यहाँ पर इयररिंग्स और ऐसी चीज़ें नहीं रखना चाहती हूँ। I know वो चार्म्स होते हैं, but these crystals are somewhat energised, तो एनर्जी फ्लो करती है, अच्छा लगता है कि इस टर्म्स में एनर्जी फ्लो करती है। Okay, so this is pile number one, this is pile number two. So let's see कि जिन्होंने ये पाइल नंबर वन सिलेक्ट किया है उनके लिए ये जो JUPITER का transit है उनके प्यार पर, उनकी लव लाइफ पर और उनके मैरिज पर कैसा इफेक्ट डालने वाला है। Let's see that. Okay, ये एक कार्ड तो ऑलरेडी यहाँ पर पड़ा है। I will select some cards on this only. Okay, this card only. तो जिन्होंने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है उनके लिए ये JUPITER का transit उनकी लव लाइफ में क्या लेकर आ रहा है। आप मुझसे पूछते हैं कि मैम ये कितने परसेंट ये जो रीडिंग है वो एक्यूरेट होती है। तो देखिए, मेरी रीडिंग्स की एक्यूरेसी इस टाइम पर जो मैं अपने पर्सनल क्लाइंट्स के साथ भी देख रही हूँ, it is coming out to be 99%। So ये चीज़ें होंगी, आपकी जो पर्सनल सिचुएशन है वो इससे कितने डिफर है या डिफरेंट फील करते हैं आप इन रीडिंग्स को देखकर, तो आप उसके लिए अपनी पर्सनल रीडिंग मेरे साथ बुक कर सकते हैं। ओके, तो ये एक जनरलाइज रीडिंग है, तो इस जनरलाइज रीडिंग को उसी तरीके से आप लेंगे। Okay, very interesting cards I may say. देखिए, इस टाइम पर आपकी लव लाइफ में जिन्होंने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है, इस JUPITER के transit के बाद आपकी ज़िंदगी में, आपकी लव लाइफ में बहुत सारे चेंजेस आने वाले हैं। ठीक है, सबसे पहले मैं इस कार्ड से स्टार्ट करना चाहती हूँ। देखिए, यहाँ पर शैडो का कार्ड है। आप एक डार्क फेज से, आपका रिलेशनशिप इस डार्क फेज से निकलकर एक लाइट फेज की तरफ को जाने वाला है।
आपकी ज़िंदगी में जो अभी तक आप अपनी लव लाइफ में स्ट्रगल देख रहे थे ना, वो स्ट्रगल कहीं ना कहीं ख़त्म होने वाली है अब। ये JUPITER का transit आपके लिए एक पॉजिटिव इफेक्ट लेकर आएगा। इस transit से आपकी लव लाइफ के अंदर जितना भी अंधेरा है, जो आपको समझ नहीं आ रहा चीज़ें ठीक होंगी कि नहीं होंगी, वो डेफिनेटली ठीक होंगी। और मैं दूसरे पर्सपेक्टिव से अगर इस कार्ड को देखूं तो आपकी लव लाइफ के अंदर एक बैलेंस आने वाला है, एक होल्ड आने वाला है, डार्कनेस और लाइट के बीच में एक बैलेंस आएगा जिससे आपका रिश्ता एक टफ साइकिल से निकल जाएगा। इस तरह की एनर्जीज हैं आपके पास। यहाँ पर देखिए यूनियन होगा आप दोनों का, डेफिनेट यूनियन होगा। मैरिज की एनर्जीज मुझे नजर आती हैं। देखिए the king of keys, the queen of keys. आपकी लव लाइफ के अंदर जितनी सैडनेस, जितनी चीज़ें खराब होनी थी वो हो चुकी हैं। अब ये टाइम ऐसा आ गया है जब आपकी ज़िंदगी में हर एक चीज़ पॉजिटिव होने वाली है, स्पेशली योर लव लाइफ। आपकी ज़िंदगी के अंदर, आपकी लव लाइफ के अंदर यहाँ पर यूनियन दिखाई देता है आप दोनों के रिलेशनशिप में। जितने डिफरेंसेस थे वो सारे डिफरेंसेस अब ख़त्म होंगे और आप दोनों की मैरिज वाली इक्वेशन मुझे यहाँ पर नज़र आती है। ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल। देखिए आपकी सैड एनर्जीज रिलेशनशिप को लेकर जितनी भी आपकी सैड एनर्जीज हैं वो अब ख़त्म हो जाएंगी। आप इस रिलेशनशिप में होते हुए भी खुद को बहुत उदास फील करते हैं, बहुत ज़्यादा आपको वो स्ट्रेस फील होता है, लेकिन अब ये एनर्जी कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाएगी। अब आपको आपके रिलेशनशिप में इस तरह की उदासी फील नहीं होगी, आप अपने आप को अकेला फील नहीं करेंगे। यहाँ पर मुझे सेलिब्रेशन की एनर्जी दिखाई दे रही है। इस रिलेशनशिप में डेफिनेटली मैरिज के चांसेस है, कमिटमेंट के चांसेस हैं, आपके पार्टनर आपको कमिटमेंट देंगे। ये JUPITER का transit आपके लिए, आपके लव रिलेशनशिप के लिए डेफिनेटली पॉजिटिव साबित होगा, डेफिनेटली। ओके, और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ अब आपको अपने इस रिश्ते में भी नज़र आएंगी। आपके अंदर इस रिश्ते को लेकर तो चलो स्टेबिलिटी आएगी आएगी, आपकी जो थ्री डी दुनिया है, मतलब योर लाइफ। कल मुझे आ, मेरी वीडियो के नीचे कई लोगों ने बोला कि मैम आप थ्री डी की जगह पर आ, अपनी लाइफ की बात भी तो बोल सकते थे। टेक्निकल टर्म्स हैं, हम टैरो रीडर्स हैं, जो टर्म्स डेली यूज़ करते हैं वही टर्म मुंह से निकलती हैं। तो three D means life, okay. तो आपकी लाइफ के अंदर आपको बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आएंगी, आप बहुत सारी चीज़ों को एक्सपीरियंस करेंगे इस JUPITER के transit में। आपकी लव लाइफ से रिलेटेड तो जो चीज़ें हैं वो अच्छी होंगी ही होंगी, बाकी चीज़ों में भी मुझे उन्नति होती नज़र आ रही है। ओके, देखिए यहाँ पर स्टार सीड का कार्ड है। ये कार्ड स्पिरिचुअल लेवल पर बहुत अच्छा होता है। यहाँ पर देखिए रिंग्स नज़र आ रही हैं, प्लैनेट्स नज़र आ रहे हैं, तो प्लैनेटरी इफेक्ट है। आपके अंदर एक बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपको देखने को मिलेगा अपने लव रिलेशनशिप को लेकर, जहां पर आपको लग रहा था चीज़ें ख़त्म हो गई हैं, हमारे पेरेंट्स नहीं मांग-, मानेंगे, हमारे जो पार्टनर हैं वो वापस नहीं आएंगे। आपकी ज़िंदगी के अंदर एक अलग सा ट्रांसफॉर्मेशन होगा इस पॉइंट पर आकर। आपको पता लगेगा कि किस तरह से यूनिवर्स की एनर्जीज आपके लिए काम कर रही हैं, आपको लाइटन अप कर रही हैं। आप इस टाइम तक अभी कहीं ना कहीं गुम थे, आप ऐसा फील करते थे कि मैं यहाँ पर हूँ तो हूँ क्यों, मैं इस लव रिलेशनशिप को अगर अपनी डेस्टिनेशन तक ही नहीं पहुँचा सका या पहुँचा सकी तो ये रिलेशनशिप मेरी ज़िंदगी में आया ही क्यों। आप क्यों वाले क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा थे और इस सवालों के जवाब अब आपको इस JUPITER के transit में डेफिनेटली मिलने वाले हैं। ओके, आपके इमोशंस बहुत हाई रहेंगे। आपके लिए हर एक चीज़ अब आपके इमोशंस के इर्द गिर्द घूमेगी। आपके इमोशंस इस पॉइंट पर बहुत ज़्यादा हाई रहने वाले हैं इस transit के दौरान, तो प्लीज़ अपने इमोशंस को थोड़ा सा कंट्रोल भी कीजिएगा। ऐसा ना हो कि आप ओवर एक्साइटेड होकर कुछ गलत अपने लिए कर लें, तो that is a thing. आप प्लीज़ इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। इमोशंस आर रनिंग हाई। ये JUPITER का transit आपके अंदर इमोशनल चेंजेस लेकर आएगा। ये इमोशनल चेंजेस बहुत हाई होने वाले हैं और इतना इमोशनल आपने पहले अपने आप को कभी फील नहीं किया होगा। आप खुश रहेंगे, आपको इस लव रिलेशनशिप में खुशी देखने को मिलेगी। And this is the end of a tough cycle. Full moon in Capricorn, Jupiter किस में एंटर कर रहे हैं? कैप्रिकॉन में। तो this is the end of a tough cycle. जितनी मुश्किलों का सामना करना था वो आपने कर लिया है। मैंने बोला ना, नीच भंग राजयोग बन रहा है, उस वो चीज़ आपके लिए यहाँ पर 90% अच्छी आ रही है। ये प्लैनेटरी इफेक्ट आपकी लव लाइफ को 90% पॉजिटिव वे में लेकर जाएगा। आपके रिलेशनशिप में 90% चीज़ें पॉजिटिव होंगी। वो 10% क्यों नहीं होंगी वो भी मैं आपको बताती हूँ। That will depend upon your karma. Okay, आप किस तरह से चीज़ों को हैंडल करते हैं, because जो कैप्रिकॉन का अर्थ साइन है उसके जो लॉर्ड होते हैं that is Saturn, ठीक है। तो आपके सैटर्न वाले एस्पेक्ट को यहाँ पर एक चीज़ और देखने वाली है, यहाँ पर भी दो प्लैनेट्स नजर आ रहे हैं। ओके, तो ये सैटर्न के रिंग्स, JUPITER, Okay, तो ये बहुत ही डिविनिटी के साथ ये कार्ड आपके लिए निकल कर आया है। जिन्होंने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया, I am very happy for you people. आप लोगों की शादी होने के पूरे चांसेस हैं, आपकी ज़िंदगी बहुत खूबसूरत होने वाली है, आपकी जो लव लाइफ है वो बहुत खूबसूरत होने वाली है इस पॉइंट पर। बिकॉज जिन लोगों ने ये चीज़ चूज़ की है, ये पाइल चूज़ की है, उन लोगों के लिए उनका लव रिलेशनशिप इस टाइम पर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको आगे से रिस्पॉन्स भी पॉजिटिव आने वाला है। आई होप जिन्होंने पाइल नंबर वन सेलेक्ट किया है उन्हें मेरी रीडिंग पसंद आई हो। नीचे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। सो नाउ जिन्होंने pile number two this white crystal choose किया है उनके लिए क्या रीडिंग निकल कर आती है, let's see. Okay, I will first do with this card. जिन्होंने ये वाइट क्रिस्टल चूज़ किया है उनके लिए क्या रीडिंग निकल कर आती है, आपकी लव लाइफ कैसी होने वाली है इस JUPITER के transit के साथ, ये JUPITER का transit क्या चेंजेस लेकर आएगा आपकी लव लाइफ के अंदर। So let's see. Sacral chakra, birthing a new age, nine of pentacles, queen of wands, queen of swords, तीनों क्वीन टाइप कार्ड्स हैं। Five of keys, eight of forces, a new romantic cycle begins, a time to give rather than take. Okay, so जिन्होंने पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है, सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ। JUPITER बृहस्पति, आपको पता है कि आ, मतलब वो कलर येलो कलर का होता है। जब हम JUPITER की बात करते हैं, दान करने को कहते हैं तो भी येलो कलर बोलते हैं। तो आपको भी वीरवार को, मतलब थर्सडे को, येलो कलर की किसी चीज़ का दान करना है। सबसे पहली चीज़ ये, आपके इस टाइम पर जो सेक्रल चक्र है ना, इसको भवसागर भी बोलते हैं। आपकी सारी एनर्जी आपकी लव लाइफ को ही सराउंड करेगी। ओके, तो उसके ऊपर काम होंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि यहाँ पर मुझे कुछ आ, मतलब मैरिज अभी होगी, ऐसा नहीं है। थोड़ा सा डिले रहेगा। ओके, थोड़ा सा डिले रहेगा, लेकिन आपका जो रिलेशनशिप है वो एक नई डायरेक्शन पकड़ेगा। सबसे पहले तो नए तरीके से ये रिलेशनशिप अब चलेगा।
आपके ड्रीम्स के अकॉर्डिंग ये रिलेशनशिप अब चलेगा। नई क्रिएशंस होंगी, नई चीज़ें आपको देखने को, समझने को मिलेंगी अपने इस रिलेशनशिप में। ओके, प्लैनेटरी इफेक्ट आपको बहुत स्ट्रांग आने वाला है। आप इमोशनल हो सकते हैं बहुत पॉइंट पर, आपको इमोशनल होकर डिसीजंस नहीं लेने हैं। ओके, अगर आप इमोशनल होकर डिसीजन नहीं लेंगे और आप इस एनर्जी को डेफिनेटली समझेंगे तो मैं एक चीज़ आपको बताना चाहती हूँ, आपका ये रिलेशनशिप अबंडेंस की तरफ को जाएगा, प्रॉस्पेरिटी की तरफ को जाएगा, फर्टिलिटी की तरफ को जाएगा, खुशहाली की तरफ को जाएगा, बट एक नई डायरेक्शन के साथ जाएगा। अभी चीज़ें थोड़ी पोस्टपोन होंगी। अगर आप कहो कि आपकी मैरिज अभी यहीं 2020 में हो जाएगी तो it is not possible in your case. Okay, आपकी विशेस फुलफिल होंगी, इसमें कोई शक नहीं है, आपका रिश्ता पॉजिटिव हो जाएगा, लेकिन अभी मुझे यहाँ पर कमिटमेंट की उस तरह की एनर्जी नहीं दिख रही है। आपका रिलेशनशिप I think कहीं ना कहीं ख़त्म हो गया था, वो रिलेशनशिप दोबारा से बनेगा, एक नए तरीके से बनेगा, नई डायरेक्शन में बनेगा। ओके, ये होने वाला है जिन्होंने पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है। अब इस रिलेशनशिप पर आप दोनों की कमांड इक्वली होगी। आप इस रिलेशनशिप में अपने रूल सेट करेंगे और उन रूल्स को आप अपने तरीके से निभाने की कोशिश करेंगे। यहाँ पर जो आपके लव्ड वंस हैं उन्हें आपके इस प्यार के आगे झुकना होगा और वो कहीं ना कहीं आपकी मैरिज के लिए एग्री करेंगे। Okay, and the other thing, आपके विशेस फुलफिल होने वाली हैं, लेकिन यहाँ पर एट ऑफ फोर्सेस का कार्ड है, लेकिन एक थंडर लाइटनिंग वाली सिचुएशन आएगी आपके रिलेशनशिप में, जब ऐसा लगेगा कि ये रिलेशनशिप ख़त्म हो गया है, ख़त्म, लेकिन उसके बाद एकदम एक transit आएगा जहां पर विशेस फुलफिल होंगी। हो सकता है कुछ लोगों का नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो, इस पॉइंट पर नया कोई पर्सन आपकी ज़िंदगी में आए। आपका पुराना प्यार अगर जा चुका है तो डेफिनेटली एक नया रिलेशनशिप आपकी ज़िंदगी में आने के चांसेस यहाँ पर नज़र आ रहे हैं। और जो पुराने रिलेशनशिप में है वहाँ पर जो ये बिजली गिरी आपके रिलेशनशिप पर किसी एक पॉइंट पर, अब वो चीज़ें ठीक होकर यहाँ पर आपकी हर एक विश फुलफिल होगी। ये JUPITER का transit आपके लिए ऐसी ब्यूटीफुल सी चीज़ लेकर आ रहा है। लेकिन रिश्ता यहाँ पर मैं कहूँगी कि बर्थ, रीबर्थ हुआ है इस रिलेशनशिप का। अभी इस रिलेशनशिप को पूरे अपने फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुँचने के लिए थोड़ा वक्त लगेगा। और न्यू रोमांटिक साइकिल बिगिंस। मैंने कहा ना, कुछ लोगों के लिए ये दोबारा से सेम इंसान के साथ ये रिलेशनशिप स्टार्ट होगा और कुछ लोगों के लिए नए इंसान उनकी ज़िंदगी में आएंगे, नया प्यार उनकी ज़िंदगी में आएगा। और जो लोग पुराने अपने पार्टनर्स के साथ इसी रिलेशनशिप में आने वाले हैं तो उनके लिए बैलेंस्ड रिलेशनशिप होगा। New moon in Libra, okay. And ये टाइम ऐसा टाइम आया है जब आप दूसरे की तरफ को ज़्यादा झुकाव देंगे, मींस आपके पार्टनर की तरफ को आपकी डेडिकेशन बहुत ज़्यादा होने वाली है।
आप यहाँ पर चीज़ों को बहुत टाइट होकर नहीं पकड़ेंगे। आपकी खुद की कोशिश होगी कि बस ये रिलेशनशिप ठीक हो जाए एट एनी कॉस्ट वाली सिचुएशन होगी और ये रिलेशनशिप सच में अच्छा हो जाएगा, लेकिन उसके लिए धीरे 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 चलना पड़ेगा। रीबर्थ जब होता है तो नया बच्चा जैसे पैदा होता है तो वो धीरे धीरे आगे की तरफ को बढ़ता है। Same is with your energy, your relationship. अभी इस रिलेशनशिप में अगर आप मुझसे पूछें कि मैम शादी होगी तो अभी वो सिचुएशन थोड़ी सी पोस्टपोन्ड सिचुएशन है, अभी तो ये transit शुरू हुआ है, इसके भी कई फेजेस होते हैं, लेकिन अभी जो ये शुरुआत वाली एनर्जी है उसके बेस पे मैंने ये रीडिंग की है। तो ये जो शुरुआत की एनर्जी है, ये जो JUPITER का transit है, ये आपके लिए आपके रिश्ते की शक्ल बदल देगा, रिश्ता दोबारा से शुरू होगा। ओके, आई होप जिन्होंने पाइल नंबर टू सेलेक्ट किया है उनको मेरी रीडिंग पसंद आई हो। नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। प्लानिटरी इफेक्ट्स ज़रूर आते हैं रिलेशनशिप पर, तो स्पेशली अगर हम JUPITER की बात करते हैं। ओके, तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी। लाइक कीजिए वीडियो को जिन लोगों को ये वीडियो पसंद आई है, शेयर कीजिए वीडियो को सो दैट JUPITER की transit के पॉजिटिव इफेक्ट्स आपके फ्रेंड्स को, आपकी फैमिली को भी पता लग सके। ओके, और अगर आपके किसी कज़न की ऐसे वेडिंग वाली सिचुएशन चल रही है तो उन्हें भी पता लग सके। सो, जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब आप मेरे चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। सब्सक्राइब के बटन के साथ ज्वाइन का बटन है, उस बटन को आप क्लिक करेंगे, वहाँ पर आपको दो लेवल्स पर मेंबरशिप नज़र आएगी। आप किसी भी लेवल पर मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर मैं एक्सक्लूसिव वीडियो सिर्फ मेंबर्स के लिए पोस्ट करूँगी। वहाँ पर मैं आपको वीडियो ऑन डिमांड भी प्रोवाइड करूँगी। So thanks for watching, see you soon.